इस न्यूज़ के प्रायोजक हैं अर्थ डायग्नोस्टिक्स, लोकला मंडल, मधुबन, उदयपुर।
सोमवार को पी एफ सी एजुकेशन ने अपना तीसरा जन्मदिवस मनाया। कार्यक्रम में विद्यार्थियों ने ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों माध्यम से शिरकत की। कार्यक्रम का आयोजन दुर्गा नर्सरी स्थित मंगलम स्क्वायर के पीछे पी एफ सी एजुकेशन के नवीन परिसर में हुआ। मुख्य अतिथि के तौर पर हरीश राजानी ने केक काटकर डायरेक्टर मीनाक्षी भेरवानी को बेहतर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी। इस मौके पर मीनाक्षी भेरवानी ने बताया कि पी एफ सी ने पिछले तीन वर्षों में सैकड़ों बच्चों के मल्टीनेशनल कंपनीज में प्लेसमेंट करवा चुका है।
हम्म हाय, मैं हूँ मीनाक्षी भरवानी, पी एफ सी एजुकेशन की डायरेक्टर। आज पी एफ सी एजुकेशन को तीन साल कंप्लीट हो गए। हमारे लिए ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि आ, तीन साल पहले हमने ये जो सेंटर स्टार्ट किया था, ये हमने एक रेंटेड प्रमाइस में चालू किया था और आज तीन साल बाद हम खुद के campus, so I am here at my own campus, हमारे खुद के कैंपस हमने क्रिएट किया है जहाँ पे बच्चों के लिए काफ़ी फैसिलिटीज़ है, जैसे ई लाइब्रेरी है जहाँ पे बैठ के बच्चा अपनी प्रिपरेशन कर सकता है, क्लासेज है ऑफकोर्स, ट्रेनिंग रूम्स हैं, रिकॉर्डिंग रूम्स हैं। सो I am sure कि ये बच्चों के लिए भी एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म रहेगा और बिल्कुल in the heart of the city है, लेक सिटी मॉल के पीछे एंड लश ग्रीन एरिया, जैसे आप देख सकते हैं मेरे आसपास बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। तो I am really happy कि मेरे बच्चों को बहुत जगह पसंद आई। पी एफ सी एजुकेशन जो है वो इंटरनेशनल एजुकेशन में है। So basically as a chartered accountant, company secretary myself, मैं काफ़ी साल यू ए ई में काम किया और मुझे समझ में आया कि काफ़ी बच्चे हैं मेट्रो सिटीज़ के जिनके पास बहुत एक्सपोजर, बहुत नॉलेज होता है about the different career fields. Normally हमारा बच्चा कॉमर्स में आता है तो उसके दिमाग में खाली सी ए सी एस आता है, पर मुझे यू ए ई में रहकर पता चला कि बच्चे बहुत सारी नॉन कन्वेंशनल फील्ड्स में काम कर रहे हैं और बहुत सक्सेसफुल भी हो रहे हैं। ये आइडिया से पी एफ सी एजुकेशन हमने स्टार्ट किया था उदयपुर में। हमने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था ए सी सी ए, जो ग्लोबल सी ए की डिग्री है, जो आ, बाकी प्रोफेशनल डिग्री से काफ़ी ज़्यादा लेस प्रेशराइजिंग है क्योंकि इसमें बच्चा एक एक करके एग्ज़ाम दे सकता है, हर लेवल के एंड में उसे एक डिग्री मिलती है, सर्टिफिकेट मिलती है, जिसका उसको सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि कभी भी अगर वो अपनी फील्ड को चेंज करना चाहता है तो एटलीस्ट वो डिप्लोमा या किसी सर्टिफिकेट के साथ वॉकआउट कर रहा है, खाली हाथ वॉकआउट नहीं कर रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आ, ये जो इंटरनेशनल एजुकेशन होते हैं काफ़ी ज़्यादा जॉब ओरिएंटेड होते हैं, जिसके कारण उनको अपडेटेड मटेरियल हर साल में इसकी बुक्स चेंज होती है, मार्केट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनको ब्रश अप किया जाता है, जिससे काफ़ी आसानी से इनको जॉब्स मिल जाती है। लास्ट दो सालों में हमने उदयपुर में साठ से अधिक बच्चों को कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू प्लेस कराया है। ये campus placement out of India नहीं है, बहुत जनों का मिसकंसेप्शन होता है कि इंटरनेशनल डिग्री है तो बाहर ही जॉब लगते होंगे, नहीं, इनका प्लेसमेंट इंडिया में ही है। जोधपुर, उदयपुर, अहमदाबाद, ये सब कंपनी से हमने टाई अप किया है और बच्चों को ट्रेनिंग प्लेसमेंट जो है तीस से चालीस हज़ार के मिल रहे हैं, जहाँ नॉर्मल बच्चा जो ट्रेनिंग में जाता है उसको ट्रेनिंग प्लेसमेंट इन सिटीज़ में दो से तीन हज़ार मिलती है। तो कॉन्ट्रास्ट हम समझ सकते हैं, टैलेंट बच्चे में है, बस उसे राइट गाइडेंस चाहिए। हाल ही में हमने ई आर एम लॉन्च किया है, which is enterprise risk management. E R M भी एक बहुत ही अच्छा नॉन कन्वेंशनल कोर्स है, यू के बेस्ड डिग्री है।
Stock market में हमारे अनाउंसमेंट आ चुकी है ऑलरेडी कि हर कंपनी को, लिस्टेड कंपनी को एक एंटरप्राइज रिस्क मैनेजर रखना है जो रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर ध्यान दे सके। जैसे अगर मैं बात करूँ पंजाब नेशनल बैंक में जो इशू हुआ, या नीरव मोदी के केस में जो इशू हुआ, या भोपाल गैस ट्रेजेडी में जो चीज़ें हुई, वो सब रिस्क है जिसके कारण कंपनी रातों रात बंद हो सकती है। तो एक रिस्क मैनेजर इन सारी रिस्क को स्टडी करता है, एनालाइज करता है और उस हिसाब से मेक श्योर करता है कि रिस्क अकर ना हो। सो, मुझे लगता है कि ये सारी अनकन्वेंशनल कोर्सेज बच्चों को एक नई फील्ड देने वाली है। ज़रूरत ये नहीं है कि हम बच्चे को पुश करें कि भैया साइंस में तो डॉक्टर इंजीनियर ही बनना है, ज़रूरत ये है कि हम उसके इंटरेस्ट की एरिया ढूंढें। एंड I think ये सेम अप्रोच ने हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया है। हमारे पास काफ़ी सारे बच्चे जो अपने आप को एवरेज बच्चा मानते थे कि एज ए ट्यूटर मैं किसी बच्चे को एवरेज बच्चा नहीं मानती, पर कुछ बच्चे जो अपने आप को एवरेज बच्चा मानते थे वो इधर आए, एनरोल हुए, पढ़ाई की, वर्ल्ड रैंक लेकर आए हैं। वर्ल्ड रैंक बहुत बड़ी बात हो जाती है ए सी सी ए में, क्योंकि ये एग्ज़ाम एक सौ चौरासी कंट्रीज़ में होता है और वर्ल्ड रैंक खाली दस आते हैं। तो हमारे बच्चों का fifth world rank, tenth world rank, eighth world rank आ चुका है। मतलब ये वैसी बात होगी जैसे ओलंपिक्स में हमारी कंट्री की तरफ से कोई नाम, वो लिस्ट में नाम दिखता है इंडिया, तो ही बड़ी प्राउड वाली फीलिंग होती है। तो हमारा बच्चा वो करके लाए तो हमें बड़ा बड़ी खुशी होती है कि छोटे से शहर से, लिमिटेड एक्सपोजर से, इंग्लिश पे इतनी फ्लुएंसी ना होते हुए फिर भी ये लोग वर्ल्ड रैंक्स लेकर आए हैं। सो ये बहुत कमेंडेबल बात है।
मैम, थोड़ा क्वालिफिकेशंस के बारे में बताएं और फीस स्ट्रक्चर के बारे में।
अच्छा ठीक है, तो जो ए सी सी ए क्वालिफिकेशन है वो तीन लेवल्स में होती है। जैसे बच्चा पहला लेवल कंप्लीट करता है उसको मिल जाता है डिप्लोमा, सेकंड लेवल के एंड में उसको मिल जाता है एडवांस डिप्लोमा, थर्ड लेवल के एंड में उसे मिल जाता है ए सी सी ए डिग्री। हर लेवल के एंड में उसे जॉब मिल जाता है, मतलब फर्स्ट लेवल के बाद डिप्लोमा के बेसिस पे उसे जॉब मिल जाता है, एडवांस डिप्लोमा के बेसिस पे उसे जॉब मिल जाता है और ए सी सी ए डिग्री कंप्लीट होने पर भी उसे जॉब मिल जाता है। पर ऑब्वियसली जॉब का पे स्केल जो है वो बढ़ता जाएगा जैसे जैसे आप आगे लेवल कंप्लीट करते हैं। जैसे मैंने कहा कि अगर इस डिग्री को आप आधे में भी छोड़ते हैं तो भी आप एटलीस्ट एक सर्टिफिकेट लेकर वर्कआउट करते हैं जिसके बेसिस पे आपको जॉब मिल जाता है। सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर किसी बच्चे को ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करना होता है तो सेकंड लेवल कंप्लीट करने के बाद उसे कोई एग्जाम नहीं देना, खाली एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करनी है, उसको ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट मिल जाती है। लास्ट लेवल के बाद प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करने पर उसे लंदन यूनिवर्सिटी से मास्टर्स की डिग्री मिल जाती है। इन सारी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में हमने काफ़ी बढ़ चढ़ के सुन रखा है। बच्चा बाहर जाता है आउट ऑफ इंडिया इनसे ग्रेजुएशन या मास्टर्स करने के लिए तो बीस पच्चीस लाख रुपए का खर्चा करता है, लेकिन उदयपुर में रहते रहते स्मॉल टाउन का बेनिफिट्स उठाते हुए वो ये सारे के सारे कोर्सेज चार से पाँच लाख के बीच में कर सकते हैं। मैं जितने भी बच्चे ये सुन रहे हैं उन सबको एक मैसेज ज़रूर देना चाहती हूँ। देखिए, हाल ही में हमने एक एप्टीट्यूड काउंसलिंग सेशन चालू किया है जहाँ पे हम बच्चों से आधे घंटे, आधे से फोर्टी फाइव मिनट्स का सेशन होता है, जहाँ पे उनसे बात करके समझते हैं कि उनका इंटरेस्ट एरिया क्या है। मैं एज ए ट्यूटर मुझे लगता है कि मेरा स्टूडेंट लाइफ बहुत इम्पैक्ट करता है मेरे टीचिंग पैटर्न को। जब मैं स्टूडेंट थी तो मैं टेंथ स्टैंडर्ड तक बड़ी एवरेज स्टूडेंट थी और कई बच्चों की तरह मुझे भी ऐसा लगता था कि टीचर्स इग्नोर करती थी, हाँ मैं एग्जिस्ट नहीं करती थी क्लास में। अचानक से एलेवेंथ स्टैंडर्ड में मेरे रैंक आने लग गए, तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि रैंक लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यहाँ पे सिर्फ आपका इंटरेस्ट एरिया है जो मैटर करता है। मुझे साइंस कभी समझ में नहीं आई, सोशल स्टडीज़ कभी समझ में नहीं आई, इसके लिए मेरे कभी मार्क्स नहीं आ पाए।
जितने स्टूडेंट यहाँ पे ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उनको सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप एवरेज स्टूडेंट हो, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप वीक स्टूडेंट, आपसे नहीं हो पाएगा, change your surroundings, you know, meet people who admire you, या फिर ऐसी ऐसी करियर फील्ड्स ढूंढे जो आपकी इंटरेस्ट की एरिया हो, क्योंकि कोई बच्चा वीक नहीं होता, कोई बच्चा एवरेज नहीं होता, है ना। आपकी इंटरेस्ट एरिया होती है जो मैटर करती है। आप सब किसी ना किसी टैलेंट के साथ पैदा हुए, बस आपको वो एक्सप्लोर करना है। So all the best, do your best.
बहुत अच्छा दिन है आज। आज हमारे दो युवा साथियों ने पी एफ सी एजुकेशन centre के नाम से अपने नए सेंटर का इनॉग्रेशन किया है और उसमें हमें सम्मिलित किया है। आज के ये युवा हमारे अमित जी हैं, मीनाक्षी बेरवानी हैं, इन्होंने बहुत कम समय में बहुत अच्छी मेहनत करके उदयपुर के जो हमारे यूथ हैं उनको एक अच्छे फील्ड की तरफ अवसर दिया है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ ये भविष्य में इसी तरह हमारे उदयपुर के यूथ को आगे बढ़ाएं और ख़ुद भी आगे बढ़ें, और साथ साथ में जिस तरह की जो एजुकेशन ये दे रहे हैं अकॉर्डिंग टू सी ए के बाद में एक तीन साल का जो कोर्स होता है उसके साथ साथ सिमिलर चलने वाला एक कोर्स जो उदयपुर में नहीं था, मेरी बहन, छोटी बहन जैसी हैं मीनाक्षी, उन्होंने ये कोर्स उदयपुर में चालू किया। तीन साल में इन्होंने अपना नाम कमाया। बहुत खुशी होती है ना जब अपने से बहुत छोटे बहुत अच्छा नाम कमाते हैं। उसी तरह से मैं इनको पुनः शुभकामनाएं देता हूँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और साथ साथ में उदयपुर के यूथ को भी ये निवेदन करता हूँ जो बायो के सब्जेक्ट के अलावा जो भी कोर्स हैं कॉमर्स के, वो इनसे संपर्क करें, इनके पास बहुत अच्छी मार्गदर्शन की लाइन है। धन्यवाद।
ए सी सी ए के कोर्स जो उदयपुर में रिक्वायरमेंट थी स्टूडेंट्स के लिए, उनको अहमदाबाद, दिल्ली, जयपुर पढ़ने जाना पड़ता था। उस कोर्स को यहाँ उपलब्ध कराने के लिए पी एफ सी द्वारा यह जो प्रयास किया गया है वाकई काबिल तारीफ़ है, सराहनीय है। इस अवसर पर मैं भाई अमित जी को और मीनाक्षी जी को शुभकामनाएं देता हूँ, बधाई देता हूँ और आभार व्यक्त करता हूँ कि उदयपुर में इस तरह की आपने सुविधा उपलब्ध कराई। धन्यवाद।
अजय फर्नीचर उदयपुर सेक्टर चौदह में स्थित दो मंजिला भव्य शोरूम, जहां आपको मिलेंगी आधुनिक फर्नीचर की अनेक वैरायटीज, अनेक तरह के dining table, sofa set, double bed with mattresses, अलमारी, मंदिर स्थान, प्लास्टिक चेयर्स और सभी तरह के ऑफिस फर्नीचर्स।
अपना घर सजाने के लिए कैश की चिंता छोड़ दीजिए। अजय फर्नीचर और बजाज एवं H D F C bank साथ लेकर आए हैं जीरो परसेंट डाउन पेमेंट और जीरो ब्याज और बिना किसी प्रोसेसिंग फीस के आसान ऋण योजना। हॉस्पिटल, होटल्स, कॉलेज, कॉर्पोरेट और सभी तरह के government और नॉन government इंस्टीट्यूट्स पर फर्नीचरों के विशेषज्ञ। बालकनी व हॉल के लिए विभिन्न प्रकार के झूले उपलब्ध हैं। बेटी के विवाह के लिए विशेष पैकेज, डबल बेड गद्दा व तकिए मात्र पंद्रह हजार पाँच सौ में, डबल बेड गद्दा, तकिया, अलमारी व ड्रेसिंग टेबल मात्र उनतीस हजार पाँच सौ में। एक्सचेंज ऑफर, पुराना फर्नीचर लाइए और नया फर्नीचर ले जाइए। सिर्फ चौबीस घंटे में अपनी मनचाही डिजाइन और अपना मनपसंद कपड़ा लगवाकर सोफा बनवाइए। Address D one near community centre, sector fourteen, Hiran Magri, Udaipur. Call us eight two double three two zero six two six two.